नमस्कार साथियों, जन्व दिन की हर्थिक सुखामना है उन दोस्तों के लिए जिनका जन्व दिवस है तो चलते हैं दोस्तों, आज मैं चर्चा करने वाला हूँ, फिलाटेक्स फैसन्स लिमिटेट पे जिसका की सेयर प्राइस तिरानमे पैसे है, जो की पिछले ट्रेडिंग डे में अप्ट्रेंड बनी है इसे स्टॉक में पिछले कुछ दिनों से गिरावट बनी गई थी, तो इसका मार्केट कैप 775 करोड का है और श्टॉक पी 87.4 का है, जो की नॉर्मल स्टॉक से जादा है, यानि की नॉर्मल कंपनी के पी से जादा है, यानि की सेयर प्राइस इसका जादा है, इसके अनुसार आरोसी 1.07%, आरोई 0.73%, बुक वैलू 2.76 पैसे, तो बुक वैलू से काफी नीचे में ट्रेट कर रही है, यह स्टॉक अब बावन भी का है लो, तो 4.30 पैसा और 89 पैसे, डेविडें डिल्ड कुछ भी पे नहीं कर रही है, और फेस वैलू 1.00 का है एक नजे, bacindia.com वैबसाइट पर डालते हैं, तो पता चलता है, फिलाटेक्स फैसंस लिम्टेड का शेर प्राइस, 96 पैसे है, जो कि पिछले ट्रेडिंग डे में, माइनस एक पैसा हुआ है, 31 अक्टूबर 2024 के अनुसार एक और खास बात है, कि यह ESMA stage 2 में है, यानि कि सेवी के निगरानी में गया हुआ है यह stock, सेवी इस पर निगरानी रख रही है, बाकि इसका delivery percentage तो 100% है, क्योंकि किसी भी stock में अगर downtrend बनती है, तो ऐसे time में 100% ही रहता है, या uptrend बनने वाली होती है, तो भी, तो यह normal बात है, बाकि यह stock 982024 को split हुआ था, 5 रुपए से 1 रुपए पर है, हाँ तो दोस्तों, nseindia.com वेबसाइट का नाम है, इस पर देखते हैं, फिलाटेक्स पैसांस लिम्टेड का share price, तो 93 पैसे है, जो कि पिछले टेडिंग ने में, एक पैसे ऊपर की तरफ चड़ा है, और यहाँ पे delivery percentage सो नहीं हो रहा है, overall, last में, इस stock के लिए, यही का जा सकता है, कि इसमें खास नूच, तो यह ESM stage 2 में है, जो कि इसे भी के निगरानी में इस stock अभी, और दूसरा, कि 100% delivery में इस share को उठाया गया है, यानि कि इस company के share को ले लिया गया है, पिछले trading day में, वो भी BSE.com, यानि कि BSE exchange में, बाकी, अब तक मेरे साथ ही इस वीडियो में बने रहने के लिए धन्यबाद साथ ही हो, फिर मिलते हैं, नेक्ष्ट वीडियो में, नाय श्टॉक के साथ हुए, उससे पहले एक आवस्यक सुचना, कि मैं वीडियो बनाता हूं, only one knowledge purpose, investment, अपने गुद्धी वीवे का अनुसार, और सूज गुच का अनुसार ही करिए दोस्तों, नमस्कार साथि,